दोस्तों, आप सब लोगों को पता ही होगा कि पिछले कुछ सालों से कुछ वेस्टर्न मीडिया हाउसेस की तरफ से ये लगातार इस बात को लेकर प्रोपागेंडा किया जा रहा है कि भारत अब और रशियन मेड हथियारों को नहीं खरीद रहा है, बल्कि भारत के द्वारा रशिया के हथियारों के जगह में अब वेस्टर्न प्लेटफॉर्म खास करके अमेरिकी, फ्रेंच और ब्रिटेन के हथियारों को परचेज किया जा रहा है। पर दोस्तों, ऐसे वेस्टर्न मीडिया हाउसेस के मुंह के ऊपर तमाचा रशिया के भारत में तैनात राजदूत की तरफ से तब लगा दिया गया जब उनके द्वारा भारत और रशिया के हथियारों के कोलैबोरेशन को लेकर एक बहुत बड़ा खुलासा किया गया। हाल ही में ही रशिया के राजदूत जो भारत में तैनात है, मतलब Denis Alipov की तरफ से एक बयान देते हुए दावा किया गया है कि भारत करीब करीब 300 Su-30MKI एयरक्राफ्टों को बनाया है और करीबन 1000 T-90 जैसे मेन बैटल टैंकों का भी निर्माण भारत में हो रहा है। और इससे ही आप लोगों को अंदाजा लग गया होगा कि भारत और रशिया के बीच के जो हथियारों के ट्रेड है वो कम नहीं हुआ है, बल्कि वो एक नए दिशा में फोकस हो चुका है और ये दिशा है भारत में हथियारों को ट्रांसफर ऑफ टेक्नोलॉजी के अंतर्गत निर्माण करना। दोस्तों, आप सब लोगों को पता ही होगा कि पिछले कुछ सालों से प्रधानमंत्री श्री नरेंद्र मोदी के आत्मनिर्भर भारत और मेक इन इंडिया इनिशिएटिव के कारण भारत विदेशों से डायरेक्टली हथियारों को खरीदना बंद कर दिया है और अब स्वदेशी हथियार और मेक इन इंडिया इनिशिएटिव के अंतर्गत बनाए गए हथियारों के तरफ ही फोकस सबसे अधिक है। और ऐसे में दोस्तों, रशिया के तरफ से भी इसी चीज को देखते हुए भारत में अब अधिक से अधिक हथियारों को ट्रांसफर ऑफ टेक्नोलॉजी के अंतर्गत निर्माण किया जा रहा है। अब दोस्तों, भारत की तरफ से रशिया से हथियारों को खरीदना कम किया गया, इस सवाल के जवाब में basically Russian ambassador Denis Alipov के तरफ से वेस्टर्न मीडिया के मुंह के ऊपर तमाचा मारते हुए ये बताया गया है कि ऐसा जो खबर है ये असल में मिसलीडिंग है और Bharat make in India initiative और आत्मनिर्भर भारत के संकल्प के तहत ही आगे बढ़ रहा है और इसमें कोई खराबी नहीं है। और दोस्तों, Denis Alipov की तरफ से ये भी साफ कर दिया गया है कि भारत अपने आत्मनिर्भर भारत के संकल्प को आगे बढ़ाने के लिए कई तरीके के इंटरनेशनल कोलैबोरेशन के अंदर आगे बढ़ रहा है और रशिया भारत के कई सारे डोमेस्टिक पार्टनरों के साथ मिलकर भारत में हथियारों का निर्माण भी कर रहा है। Denis Alipov की तरफ से अपने बयान में यह भी बताया गया है कि किस तरीके से पिछले कुछ सालों में भारत के द्वारा 1000 से भी अधिक T-90 मेन बैटल टैंकों को रशिया के मदद से और 300 के अधिक Su-30MKI एयरक्राफ्टों को भारत में रशिया के मदद से निर्माण किया गया है और किस तरीके से भारत और रशिया के जो ब्रह्मोस एरोस्पेस का ये जो ज्वाइंट वेंचर है ये सबसे सफल ज्वाइंट वेंचर है और किस तरीके से भारत और रशिया मिलकर AK two zero three assault राइफलों को भी इंडियन आर्म फोर्सेस के लिए ज्वाइंट वेंचर के अंतर्गत निर्माण कर रहा है। Denis Alipov की तरफ से ये भी बताया गया है कि भारत के अंदर जो रशियन ओरिजिन हथियार है उसके 50% से भी कम हथियारों के ऊपर रशिया का कंट्रोल है और रशिया बेसिकली हथियारों को लाइसेंस एग्रीमेंट में भारत में बनाता है, ना कि वेस्टर्न देशों के तरह अपने मतलबों के तहत या फिर कहते तो अपने डिक्टेशन में अन्य देशों को कंट्रोल करने के लिए हथियारों को लेकर काम करता है। और दूसरी तरफ रशिया के राजदूत की तरफ से यह भी साफ किया गया है कि भारत के साथ रशिया का जो पार्टनरशिप है वो आज का नहीं है बल्कि लंबे समय का है और इन्हीं कारणों के वजह से रशिया भारत को बेहतरीन से बेहतरीन टेक्नोलॉजी दे रहा है और मॉडर्न हथियारों के रिक्वायरमेंट को भी पूरा करने के लिए मदद कर रहा है।
इवन दोस्तों, russia ukrain के लड़ाई के बाद जो Russia के ऊपर वेस्टर्न देशों के द्वारा प्रतिबंध लगाया गया है, उससे लेके भी Denis Alipov का कहना है कि भारत के कई सारे ऐसे संस्था और कई सारे ऐसे बैंक है जो कि Russia के साथ मिलकर इन सैंक्शनों को बाईपास करके कैसे काम किया जाए उसे लेके काम कर रहा है। और वेस्टर्न देशों के द्वारा जो Russia के खिलाफ सैंक्शन लगाया गया है वो किस तरीके से भारत के अंदर फेल होता है उसे भी Denis Alipov की तरफ से हाईलाइट किया गया। बेसिकली दोस्तों, Russia के तरफ से फिलहाल वेस्टर्न देशों के ऐसे प्रोपेगेंडा को ध्वस्त करने के लिए ये बताया जा रहा है कि भारत और Russia के बीच में हथियारों के ट्रेड में कमी नहीं आया है, बल्कि हथियारों के ट्रेड के जो स्ट्रेटेजी था उसमें बदलाव आया है। और पहले भारत जिन हथियारों को Russia से परचेस कर रहा था उन हथियारों के परचेज में कमी तो आया है, लेकिन भारत के हथियारों के कंज्यूमशन में कमी नहीं आया है, क्योंकि उन हथियारों को अब Russia के मदद से भारत में ही मैन्युफैक्चर किया जा रहा है और ज्यादा से ज्यादा इंडिजनाइजेशन के साथ आगे बढ़ा जा रहा है। इवन दोस्तों, अगर Su-30MKI जैसे एयरक्राफ्टों को भी देखा जाए तो Russia का कहना यह है कि ये जो एयरक्राफ्ट है ये रशियन ओरिजिन Su-30 एयरक्राफ्टों से संपूर्ण रूप से अलग है और Su-30MKI aircraft असल में एक इंडिया स्पेसिफिक एनहांस एयरक्राफ्ट है, जिसे कि भारत के साथ मिलकर Russia के द्वारा बनाया गया है ताकि ये इंडियन एयरफोर्स के रिक्वायरमेंट को पूरा कर सके। इन एयरक्राफ्टों को बेसिकली कई तरीके के भारतीय और कई तरीके के वेस्टर्न इक्विपमेंटों के साथ निर्माण किया गया है, जो कि भारत अपने एयरफोर्स के लिए चाहता था। और इवन इन्हीं कारणों की वजह से आज इन एयरक्राफ्टों में रशियन भारतीय ओरिजिन हथियारों के अलावा वेस्टर्न हथियारों को भी इस्तेमाल किया जा रहा है। और आप लोगों को ये भी बता दूं कि Su-30MKI एयरक्राफ्टों को सुखोई 30 सीरीज के एयरक्राफ्टों के सबसे उन्नत मात्रा के एयरक्राफ्ट के रूप में देखा जाता है। और हाल ही में Russia की तरफ से जब Sukhoi 30 SM series के एयरक्राफ्ट बनाया गया है तभी इन एयरक्राफ्टों से अधिक ताकतवर एयरक्राफ्ट Russia के पास आया, जबकि वहीं पर Su-30MKI aircraft India specific enhancement के साथ होने के कारण आज सुपर सुखोई एयरक्राफ्टों को लेकर भी चर्चा हो रहा है और सुपर सुखोई एयरक्राफ्ट भी भारत के इक्विपमेंटों के साथ बनाया जाएगा। और आप लोगों को बता दूं कि जब ये सुपर सुखोई एयरक्राफ्ट बनके तैयार हो जाएगा तो ये जो रशियन ओरिजिन इक्विपमेंट है ये बदल के असल में इंडियन ओरिजिनल इक्विपमेंट बन जाएगा, क्योंकि तब इन एयरक्राफ्टों में करीब करीब 80% तक इंडिजीनियस मतलब इंडियन कंटेंट का उपयोग किया जाएगा। अब दोस्तों, एक तरफ जहां पे वेस्टर्न देशों के तरफ से ये प्रोपागंडा किया जा रहा है कि भारत रशियन हथियारों को छोड़ के वेस्टर्न हथियारों को खरीद रहा है, तो वहीं पे भारत के तरफ से अब अमेरिका के हथियार को लेकर एक बड़ा झटका दिया गया। और रिपोर्ट के मुताबिक भारत के जो पारा एसएफ मतलब स्पेशल फोर्सेस के तरफ से जो अमेरिकन ओरिजिन इक्विपमेंट मतलब एम फोर असॉल्ट राइफलों का उपयोग किया जा रहा था, उन राइफलों को अब भारत के द्वारा इजरायली राइफलों के द्वारा रिप्लेस किया जाएगा। मतलब दोस्तों, अब जल्द ही अमेरिका को भी एक बड़ा झटका मिलने वाला है, क्योंकि भारत अमेरिका के हथियारों को छोड़ के दूसरे हथियारों का उपयोग करेगा। दोस्तों, मीडिया रिपोर्टों में दावा किया जा रहा है कि भारत के एलिट पैराशूट कमांडो फोर्स या फिर कहे तो पारा एसएफ अपने द्वारा उपयोग किए जाने वाले एम फोर असॉल्ट राइफलों को रिप्लेस करने को लेके सोच विचार कर रहा है और पैरा एसएफ के सामने ऑप्शन के रूप में I W I आर्डा असॉल्ट राइफल है। दोस्तों, ये भारत की तरफ से एक बहुत बड़ा मूवमेंट है, क्योंकि जो पैरा एसएफ कमांडो है वो असल में भारत के सबसे एलिट कमांडो फोर्स है। और दोस्तों, अगर ये कमांडो फोर्स के द्वारा या फिर कहे तो स्पेशल फोर्स के द्वारा अपने बेड़े के हथियारों को रिप्लेस किया जा रहा है तो नो डाउट बेड़े को मॉडर्नाइज करने के लिए ही इसे किया जा रहा है।
अब दोस्तों यहाँ पे जो आई डब्ल्यू आई अराद है ये असल में इजरायली वेपन इंडस्ट्री के तरफ से निर्माण किया हुआ एक मल्टीपर्पज असॉल्ट राइफल है, जिसे बेसिकली 5.56 बाई 45 मिलीमीटर के नेटो अराउंड के लिए तैयार किया गया है। लेकिन साथ ही साथ ये .300 ब्लैकआउट एमुनेशन को भी सबसोनिक कैपेबिलिटी के लिए उपयोग कर सकता है और इसी कारण के वजह से ये जो हथियार है ये अलग अलग मिशन के लिए टैक्टिकल फ्लेक्सिबिलिटी भी प्रोवाइड कर सकता है। और दोस्तों आई डब्ल्यू आई के तरफ से निर्माण किया हुआ हथियारों में ये जो असॉल्ट राइफल है ये नवीनतम हथियार है जिसे कि साल 2019 से ही सर्विस में लाया गया है और रिपोर्ट के मुताबिक इसका उपयोग इसराइल के आर्म फोर्सेस के अलावा ब्राजील, चिली, इक्वेडोर और इटली के द्वारा इस्तेमाल किया जा रहा है। और दोस्तों ये जो असॉल्ट राइफल है ये दो से तीन अलग अलग बैरल से लैस हो सकता है, जिनमें 292 मिलीमीटर मतलब 11.5 इंच का बैरल से शुरू करके 368 मिलीमीटर मतलब 14.5 इंच का बैरल और 406 मिलीमीटर मतलब 16 इंच का बैरल तक शामिल है। दोस्तों इन असॉल्ट राइफलों को क्विक चेंज बैरल राइफल के रूप में भी जाना जाता है, मतलब इन असॉल्ट राइफलों के बैरल को चेंज करना काफी आसान और काफी तेज रफ्तार से हो सकता है, जबकि दूसरी तरफ अगर देखा जाए ऐसे क्विक चेंज असॉल्ट राइफलों में बैरलों को चेंज करना काफी मुश्किल होता है। और दोस्तों वहीं पे तो इन राइफलों को अगर कंपेयर किया जाए तो इसे आप आसानी से ए आर फिफ्टीन जैसे असॉल्ट राइफलों के साथ कंपेयर कर सकते हैं, जो कि शॉर्ट स्टॉक गैस पिस्टन के साथ ऑपरेट होता है और उसके रेट ऑफ फायर करीबन 700 राउंड से लेकर 1100 राउंड पर मिनट तक होता है। और दोस्तों इन राइफलों में 30 राउंड के डिटेचेबल मैगजीन का उपयोग किया जाता है। अब दोस्तों आप लोगों के मन में एक सवाल हो सकता है कि एम फोर असॉल्ट राइफल जो है वो भी तो काफी उन्नत और काफी नया असॉल्ट राइफल है, तो क्यों पैरा कमांडोज के तरफ से इन राइफलों को आई डब्ल्यू आई अडार जैसे असॉल्ट राइफलों के द्वारा रिप्लेस किया जा रहा है। बेसिकली दोस्तों इस रिप्लेसमेंट का असल मकसद मॉडर्नाइजेशन है और पैरा कमांडोज अपने आप को मॉडर्न और अत्याधुनिक हथियारों से लैस करना चाहता है, जिन कारणों की वजह से इन असॉल्ट राइफलों को चुना गया है। जबकि ये जो असॉल्ट राइफल है ये इंटरचेंजेबल बैरल के साथ साथ और क्विक बैरल चेंज के साथ है, जबकि ये मॉड्यूलर भी है और एडजस्टेबल है, जो कि असल में यूजर को कंफर्ट प्रोवाइड करता है और अलग अलग ऑपरेशंस के लिए यूजर को अलग अलग टाइप के असॉल्ट राइफलों का जरूरत नहीं पड़ता है। और शायद ये एक बहुत बड़ा कारण है जिसके वजह से अमेरिकी मेड एम फोर असॉल्ट राइफलों को त्याग करते हुए अब पैरा कमांडोज के तरफ से इजरायली मेड असॉल्ट राइफलों के तहत आगे बढ़ा जा रहा है। लेकिन दोस्तों ये भारत के लिए तभी एक बड़ा सक्सेस बनेगा जब इन राइफलों को स्वदेशी राइफलों के द्वारा रिप्लेस किया जाएगा। दोस्तों आप लोगों को क्या लगता है कि क्या आने वाले समय में पैरा कमांडोज में भारतीय स्वदेशी असॉल्ट राइफलों को भी इस्तेमाल किया जाएगा या नहीं? कमेंट करके अपने राय अवश्य दीजिए। दोस्तों आज के इस वीडियो को यहीं पे ही करते समाप्त। किसी और एक दिन किसी और एक वीडियो में मिलेंगे, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।